के के दिस्टिक्ट में जब से पहले अगर हम जोगर्फिकली इसको देखे सबसे इसमें जो हिल्स है हिमाल स सबस्ahy एक ऊच्प तैकैश को कट करती है बॉक्त बनाती है चंबा और कांग्डा के पीच है वह उपर चंबा है चंबा रीजन है नीचे कांगडा रीजन है इसके बीच में हमारा दौलादार दौलादार में यह ऐसे दौलादार भे डरीकड़ी व्याज़ते से मौला दौला मौलक हिल्स किसको कहते हैं यह पूछा जाता है मॉलक मॉलक मॉला दॉला ठीक है इसके अलावा सोला सिंगी राधर धाती धार यह भी चंबा और यह चंबा वाला रीजन है तो चंबा और कांगडा के बीच को बॉर्डर बनाता है हाथी धार यह दो रिंजीश है जो पैरलेल है तो धॉला धार जा रही है और हाथी धार जा रही है चंबा कांगड़ा के विछों बॉर्डर बना रही है इसमें जिसे मेजर पासिज है यहां पर यह गसूत्री पास इंद्रहार पास तटांग पास संजोरा पास वरू पास आया हुआ है वरू पास, तैंतू का पास भी आया हुआ है, पुल्लो के साथ है तैंतू का पास, ठीक है, आशागली, इसके अलावा यहाँ पे गैरू पास है, थामसा पास, तो यह सारे चोटी-चोटे पासिस है, जो एविलेबल है, ठीक है, वरू आया हुआ है, इंद्रहार, भीम गसूत भीम गसूत्री यह आया हुआ है किसके बीच में फर्दर एक जो यह वाला एरिया है बड़ा भंगाल एरिया किस रीजन के अंड़ आता है कांगडा के अंदर बड़ा भंगाल आता है यह कोशन आ बड़ा भंगाल किन रेंज़ेज के बीच इसमये देखेंगे ना यहां से इस रिजन से यह लहांवी यह लहां को कांगडा से अर लहां यहाँ पर जो बार्डर कर रहा है यह पीशन पर वेंगे कि एक बड़ा भंगाल रीजन किन दो रिंज इसके बीच पीर पन inval और दोलातार के बीच में रहेगा इसके अलावा यहां पर जो छोटी-छोटी पहाड़ियां है जो सोला सिंगी धार है इसलिए कहा जाता है सोला फोर्ट है इसके ऊपर सिंगी धार किसका बॉर्डर कर रहा है कांगडा और उनना को बॉर्टर कर रहा है चोट-चोटे व्याइवर बन सकते हैं